Hello friends, welcome to my channel Bilung gardening. और फ्रेंड्स, आप लोग सब कैसे हो? आशा करती हूँ आप लोग अच्छे ही और स्वस्थ होंगे फ्रेंड्स ये कोरोना का टाइम में। और आज मैं मेरे गार्डन में क्या-क्या चेंजेस करी हूँ आप लोगों को उसी को शेयर करूँगी फ्रेंड्स। और आप लोगों को मेरा ये चेंजेस कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, और अच्छे लगे तो शेयर भी कर दीजिएगा फ्रेंड्स। और मेरे नए चैनल में जो कोई भी नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स, और पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरा नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को पहुंच जाएगा फ्रेंड्स। और चलिए फिर मेरा ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं मेरा प्लांट्स मैं कैसे अरेंज करी हूँ। इधर मेरा देख सकते हैं मेरा डी आई वाई प्लांटर रखने वाला, ये जो हैंगिंग प्लांटर रखने वाला स्टैंड पहले जैसा ही रखा गया है और उसमें भी बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है फ्रेंड्स। और इधर मेरा हैंगिंग प्लांटर सब रखा गया है, देख सकते हैं पहले ही वैसे ही था तो उसको चेंजेस मैं नहीं करी हूँ। इधर कुछ प्लांटर इधर उधर करी हूँ फ्रेंड्स, देख सकते हैं। इधर मेरा ये स्टैंड में जो रखा गया है मेरा प्राइम रोज का प्लांट रखी हूँ, इसमें भी एक फ्लावर खिलना चालू कर गया है फ्रेंड्स। और इधर मेरा ये देख सकते हैं हाइब्रिड जरबेरा में बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। और ये मेरा देसी केलेंचू का प्लांट में भी स्टार्ट हो गया फ्लावरिंग। और इधर मेरा जितना भी कैंडी टफ्ट का फ्लावर प्लांट्स है सबको एक लाइन में रखी हूँ, देख सकते हैं बहुत ही अच्छे दिख रहा है। और इधर मेरा देसी जरबेरा और एक ये येलो कलर का फ्लावर्स जो है उस प्लांटर को रख दी हूँ फ्रेंड्स। और देख सकते हैं ये ग्रास मैं नया लगा ली हूँ, पहले भी था उसको हटा के मैं नए सिरे से लगाई हूँ। और बीच में एक अगेवे का प्लांट रख दी हूँ फ्रेंड्स। और इधर मेरा कुछ कैलेंडुला का प्लांट पहले जैसा ही रखा गया है और पीछे तरफ कोलियस का भी प्लांट रख दी हूँ फ्रेंड्स, देख सकते हैं। और इधर मेरा पंसुटिया का प्लांट रख दी हूँ एक लाइन में, और सब रेड कलर का है फ्रेंड्स। और उसके नीचे मैं दो लाइन में मेरा पेंजी का प्लांट रख दी हूँ फ्रेंड्स, और उसमें भी बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है फ्रेंड्स। मेरा ये चेंजेस सब आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स। और स्पेंड हुआ फ्लावर को आप लोग निकालते रहिएगा तो बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करता है प्लांट में। इधर कुछ मेरा भिनका का प्लांट रखी हूँ, इधर मेरा दो देसी कैलेंचू का प्लांट रखी हूँ, इसमें भी फ्लावरिंग स्टार्ट हो गया है। इधर मेरा कुछ पाँच छः पॉट में बरबीना का प्लांट रखी हूँ। इधर मैं ये चेंजेस करी हूँ, देख सकते हैं मेरा पिंक कलर का पंसुटिया को इधर चेंज कर दी हूँ उसके जगह। और ये मेरा देसी रोज का प्लांट, उसमें भी बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। और ये जितना भी हैंगिंग प्लांटर है इसको सबको तो मैं चेंज नहीं करी हूँ फ्रेंड्स, लेकिन सब में बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं।
और इधर जितना भी मेरा हैंगिंग प्लांटर है देख सकते हैं, एलाइसम लगाई हूँ, बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। गमला पूरा भर गया है फ्रेंड्स। और इधर देख सकते हैं, इधर मेरा ये पंसुटिया सब ऐसे ही रखी हूँ, देख सकते हैं। इधर कुछ ग्लाडोलस रखी हूँ फ्रेंड्स, और इधर एक पॉट में कुछ कैलेंडुला वैसे ही रखी हूँ, इसको चेंज नहीं करी हूँ। और ये पेटूनिया भी मैं चेंज नहीं करी हूँ, लेकिन ये मेरा स्टैंड सब कुछ चेंज कर दी हूँ फ्रेंड्स। इधर मेरा थ्री स्टेप वाला स्टैंड रख दी हूँ और इधर टू स्टेप वाला स्टैंड रख दी हूँ और ये कॉर्नर में मैं कॉर्नर प्लांटर को रख दी हूँ फ्रेंड्स। और कॉर्नर प्लांटर का प्लांट सब तो वैसे ही है, खाली नीचे वाला रो में मैं कुछ कोलियस और बेगुनिया का प्लांट रखी हूँ, बाकी जैसे था वैसे ही रखी हूँ फ्रेंड्स। ये देख सकते हैं कुछ एक स्पाइडर प्लांट है, बाकी सकुलेंट सब है, वैसे ही रख दी हूँ फ्रेंड्स। और ये देख सकते हैं मेरा पेटूनिया में भी बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। और ये बिनका का भी मैं एक लाइन में रखी हूँ। कोई सा भी फ्लावरिंग प्लांट्स है फ्रेंड्स, उसको एक लाइन में रखो तो वो बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करता रहता है फ्रेंड्स। नहीं फ्लावरिंग तो नहीं, एक रो में रखो तो सुंदर दिखता है फ्रेंड्स, सॉरी। और ये देख सकते हैं इधर से ग्रास वाला एरिया से निकलने के लिए मैं एक आने जाने के लिए थोड़ा रास्ता छोड़ दी हूँ। प्लांट तो बहुत ही ज़्यादा होता है ना फ्रेंड्स, तो पॉट सब भर जाता है। इधर मेरा कुछ जरबेरा का प्लांट रख दी हूँ। जरबेरा प्लांट मैं इस साल ऐड करी हूँ, यहाँ कुछ वही प्लांट सबको रख दी हूँ फ्रेंड्स। सब में बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है, देख सकते हैं। और इधर मेरा एक चाइनीज बालसम का प्लांट रखी हूँ पिंक कलर का, इसमें भी अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है फ्रेंड्स, देख सकते हैं। और इधर मैं मेरा दो पेंजी का प्लांट, ये मिनी साइज का बहुत ही छोटा छोटा साइज का होता है फ्लावर, उसको रख दी हूँ और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावर खिलता है फ्रेंड्स। ये मिले तो आप लोग ज़रूर गार्डन में शामिल करिएगा फ्रेंड्स। और इधर मेरा जेरेनियम का पूरा एक लाइन रख दी हूँ, इसमें भी बहुत सारा फ्लावर स्पेंड कर चुके हैं। और एक लाइन मैं कैंडी टॉप का फ्लावर का प्लांट रख दी हूँ। इधर देख सकते हैं मेरा एलाइसम भी एक रो में है, एक रो में साल्विया रख दी हूँ, बहुत ही सुंदर दिख रहा है इधर से देखने से। इधर मेरा गेट के साइड में ऊपर दीवार के ऊपर एक पेटूनिया का प्लांट रख दी हूँ और मेरा देख सकते हैं एक जोरा का प्लांट में भी बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। इधर मेरा देसी रोज में भी अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है, बहुत सारा झड़ गया है फ्रेंड्स फ्लावर्स उसकी। और इधर देख सकते हैं मेरा जितना भी मेरा इम्पेशंस का फ्लावर प्लांट है सबको मैं इधर रख दी हूँ फ्रेंड्स। और कुछ बेगोनिया का प्लांट भी इधर रख दी हूँ और कुछ जिनिया का प्लांट रख दी हूँ। और ये दो प्लांटर में मेरा क्रिसेंथेमम पुना वैरायटी का है और देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये सब फ्लावर खिल रहा है फ्रेंड्स। और इधर मेरा दो तीन तीन पॉट में मैं कटिंग जो भी लगाना है उसको लगा देती हूँ फ्रेंड्स। और ये देख सकते हैं मेरा जेड प्लांट, इसको मैं बोनसाई लुक देने के लिए कोशिश कर रही हूँ और बहुत दिनों से कटिंग नहीं करी हूँ, इसको भी मुझको कटिंग करना है फ्रेंड्स। और इधर ये टेबल के ऊपर मैं मेरा जितना भी कलेंचू का प्लांट है सब रख दी हूँ। छोटे छोटे पॉट में मैं बहुत सारा कलेंचू का प्लांट लगाई थी और वो सबको आप लोगों को छोटे प्लांट लगाते समय शेयर करी थी फ्रेंड्स, वही प्लांट सब है। लेकिन ग्रोथ मेरे यहाँ पता नहीं इस बार बहुत स्लो हुआ और मेरा बहुत लेट हो गया फ्लावर खिलने के लिए फ्रेंड्स। लेकिन अभी से कलियाँ आ रही है, आशा करती हूँ कि आगे चल के बहुत सारा फ्लावर इसमें आए। और ये देख सकते हैं मेरा लिलियम का प्लांट, ये दो लिलियम का प्लांट यहाँ अभी है, बाकी सबको हटा ली हूँ और जो अरेंज करी हूँ उसी को आप लोगों को खाली मैं शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स। और इधर मेरा कुछ क्रिसेंथेमम का प्लांट है, इसको भी मैं ऐसे ही रखी हूँ पहले जैसा ही, बस इतना ही बचा है फ्रेंड्स और बाकी सब स्पेंड कर चुका है। और ये मेरा कुछ हॉलीहॉक का प्लांट इधर रख दी हूँ कि, लेकिन यहाँ धूप ज़्यादा नहीं पड़ता है, सुबह का धूप खाली पड़ता है फ्रेंड्स। और अभी सुबह का तो आठ बज रहा है फ्रेंड्स, तो देख सकते हैं। तो इसको भी मुझको जगह चेंज करना पड़ेगा फ्रेंड्स। और इधर कुछ मेरा ऑर्नामेंटल प्लांट सब रखा गया है, ये इधर भी कुछ रखा गया है, देख सकते हैं। और इनको सुबह के धूप थोड़ा लग जाता है फ्रेंड्स ये प्लांट सबको। और देख सकते हैं मेरा घर के एंट्रेंस के आसपास ऐसे ही रखी हूँ प्लांट सब। मैं सुबह का टाइम है तो देख सकते हैं न्यूज़पेपर भी नहीं उठाई हूँ फ्रेंड्स। और ये मेरा गार्डन का लुक ऐसे ही दिख रहा है। और आप लोगों को ये मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट्स करके बताइएगा फ्रेंड्स। आज के लिए मैं मेरा वीडियो यहीं पर एंड कर रही हूँ फ्रेंड्स। Thank you.